पोलिटिकल कल्चर और पोलिटिकल करेक्टर तो गायब हो गए।
क्या बात है, सही कह रहे हैं।
हाँ, जो होने चाहिए पोलिटिकल कल्चर और पोलिटिकल करेक्टर, वो चीज़ें कहीं गायब हो, और इसीलिए उसका सारा उस, उनका असर जो है समाज पे भी पड़ता है।
नमस्कार, CityLive Dialogues में मैं Ashok Rahi आपका स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे नेताओं की बदजुबानी, आंकड़ों की झूठी कलाबाजी और आधी आबादी के सच पर। आज हमारे साथ हैं शालीनता और संघर्ष की मिसाल डॉक्टर Ladkumari Jain. राज्य महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष हैं डॉक्टर Ladkumari Jain, संघर्ष और शालीनता की जीती जागती मिसाल। डॉक्टर साहब ने कितने ही बच्चों को पढ़ाया, कितने ही महिलाओं के संघर्ष में भागीदारी की, और हम उनसे पहला सवाल यही पूछते हैं कि आज के समय को आप महिला अधिकारों के लिए किस तरह देखती हैं?
आज जो परिस्थितियाँ हमारे सामने हैं, ऐसा लगता है कि संवेदनहीनता बढ़ती जा रही है, और ख़ास तौर से महिलाओं के प्रति।
जी।
पहले लगता था कि हम धरने दे रहे हैं और जुलूस निकाल रहे हैं, रैली निकाल रहे हैं, मसाज जुलूस निकाल रहे हैं, प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं, तो कुछ ये होता था कि कुछ प्रेशर बनता था और कई सारे कानून बने।
जी।
तो मैं राजस्थान में महिला आंदोलन बहुत स्ट्रोंग रहे हैं और मैं भी उसका एक हिस्सा हूँ।
जी।
राजस्थान बैकवर्ड रहा, प्रदेश बैकवर्ड रहा था, लेकिन महिला आंदोलन यहाँ के स्ट्रोंग रहे हैं। इवन सूचना का अधिकार भी यहीं की अरुणा रॉय की नेतृत्व हम सबने किया था।
जी।
तो ये जो आज माहौल है, ऐसा लगता है कि कोई सुनने को तैयार नहीं, कोई बात करने को तैयार नहीं, चाहे वो राजस्थान सरकार हो चाहे राष्ट्रीय सरकार हो। हमारे यहाँ पर पहले भी जो गवर्नमेंट थी वो 5 साल में एक अपॉइंटमेंट नहीं दे महिलाओं के मुद्दों पर बात करने के लिए। तो ये बड़ी विडम्बना है कि जब चुनाव आते हैं और उनको वोट लेने होते हैं, वोट बैंक कहाँ है, वहाँ तो भले वो चरण छूने को भी तैयार हो जाएंगे और पानी धो करके पीने को भी तैयार हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद 5 सालों में क्या होता है वो आप देख रहे हैं, बराबर देख रहे हैं किस तरह की स्थिति हो रही है। आज जिस तरह के वातावरण में कई बार मुझे लगता है कि जो पावर का पूरा खेल है, और ये पावर के साथ ही कंट्रोल और लेजिटिमेसी और अथॉरिटी, ऑथेंटिसिटी, ये सारी चीज़ें जुड़ जाती है।
तो वहाँ महिलाओं को हम बहुत मान के चलते थे कि 33% रिजर्वेशन को लेकर के इतने सालों से चल रहा है, शायद कुछ इन लोगों में की मानसिकता बदलेगी होगी।
जी।
लेकिन जब चुनाव आते हैं और वोट और टिकट, टिकट देने की जब बात आती है तो सभी पार्टियों के मोरलेस कमोपेश वही हाल है। तो जो महिला अधिकारों की बात की जब बात करें, जब तक अधिक से अधिक महिलाएं निर्णय प्रक्रिया का हिस्सा नहीं बनेगी, और इसीलिए हम 33% रिजर्वेशन की महिला आरक्षण की लड़ाई लड़ते रहे और तब भी कहते थे कि आप 10 साल देखें तो देखिए रिजर्वेशन महिलाओं को। तो जो आज हम कई मुद्दे उठाते हैं, संविधान अपने आप कह रहा है, बार बार हमें कोर्ट क्यों जाना पड़ता है, और कोर्ट आदेश देने के बावजूद भी क्या हो रहा है हमारे सामने ना, सबरीमाला मंदिर में क्या हो रहा है। और
मैडम, आप क्या समझती हैं कि अगर राजनीति में 33% महिलाएं आ जाएंगी तो सचमुच हमारे देश में उनकी स्थिति सुधर जाएगी?
देखिए, थोड़ा तो बदलाव आएगा, क्योंकि जो संवेदनशीलता की बात है, आप उनको वंचित क्यों रखना चाहते हैं? और ये आएगा जब निर्णय निर्माण, निर्णय निर्माण प्रक्रिया में जब तक महिलाओं की हिस्सेदारी नहीं बढ़ेगी। अब जैसे घर में ले लीजिए, समाज में ले लीजिए, या रिलीजियस में, रिलीजन के उसमें ले लीजिए, लेकिन राजनीति में अधिक से अधिक महिलाएं जब तक नहीं आएगी। और ये मानते हैं कि जो वातावरण है, घर का परिवेश जिस तरह का है, कितनी महिलाएं निकल पाती है, और जब टिकट देने की बात आती है तो या तो पॉलिटिकल फैमिली में से हो या वो कहीं नामी गिरामी घरों में से हो, तो वो जब तक आम औरत को बराबर का प्रतिनिधित्व नहीं मिलेगा तब तक बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आ सकता है।
मैडम, आप कितनी महिलाओं को आप देखती हैं अपने समाज में जो अपने अधिकारों के लिए जागरूक हैं? मैं जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत प्रश्न है, सवाल है, मैं जो देखता हूँ उसमें ज़्यादातर जो बड़े घरों की महिलाएं, जिन्हें हम ये कहें कि जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी है, स्ट्रांग है, उनका रुझान तो बिल्कुल पेज 3 पे छपने का ही है।
वो, वो, वो नहीं आते, वो निकल करके नहीं आते हैं। देखिए, संघर्ष हमेशा वो करता है जो सफरर है,
जी।
सफरर है, जो भुक्तभोगी है, जो पीड़ित पक्ष होता है, या जिसका जो विचार है कि संविधान को समझ पा रहा है, आज़ादी को समझ पा रहा है। आज सबसे बड़ा प्रश्न जो हम लोग उठा रहे हैं अभी इन दिनों में, मुझे आज़ादी चाहिए, विचारों की आज़ादी चाहिए, अभिव्यक्ति की आज़ादी चाहिए, घूमने फिरने की आज़ादी चाहिए, और कोई अतिरिक्त बात मांग नहीं कर रहे हैं, जो संविधान दे रहा है वही हम मांग कर रहे हैं। तो आए दिन जिस तरह है कि विचारों की अभिव्यक्ति पर बंधन लग गया। हमारे बहुत सारे दो चार फ्रेंड्स ऐसे हैं जहाँ मैं देख रही हूँ कि उन्होंने सेमिनार कराया तो उसका टॉपिक ऐसा रख लिया। और अभी तो ताजुब होगा आपको जान करके कि यूजी मतलब अब रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ में रिसर्च होगा, उसका एजेंडा भी गवर्नमेंट तैयार करेगी कि किस पर रिसर्च होना चाहिए, किस पर नहीं होना चाहिए।
जी।
तो खुल कर के मनन चिंतन करना, खुल कर के रिसर्च करना, शोध काम करना, इन पर भी अब प्रतिबंध लगने लगे।
आपका साहित्य में भी रुचि है, आप साहित्य पढ़ती रहती हैं। क्या आपको लगता है कि ये जो नारी विमर्श का साहित्य में लगातार चर्चा होती है, क्या उससे सचमुच कुछ बदला है या सिर्फ ये भी एक फैशन है?
नहीं, बहुत अधिक से अधिक महिलाएं, लेखिकाएं साहित्य में रुचि वगैरह आ रही हैं और मैं तो इतने सारे कार्यक्रम वगैरह देख रही हूँ, बहुत सारे एसोसिएशन में बने हैं।
जी।
लेकिन जो भी उपन्यास लिखे जा रहे हैं, कभी कविता संग्रह लिखा जा रहा है, का, कहानी संग्रह लिखा जा रहा है, और मेरे कुछ राइटर्स हैं जो नामी गिरामी अच्छे प्रसिद्ध हैं, उनसे भी मेरी कई बार बात होती है कि ये जो कुछ लिखा जा रहा है उसमें कुछ ऐसे शब्द, ऐसी विचारधाराएं हैं जो हमें और नुकसान पहुंचाती है।
जी। जी। जी हाँ।
आज भी जैसे डायन शब्द इस्तेमाल हो जाता है, चुड़ैलन शब्द इस्तेमाल हो जाता, विधवा के ऊपर जिस तरह का बाजा जाता है, तो वही जो समाज की कुरीतियों से हम भुगत रहे हैं, वो कहे कि जो समाज में है वही तो हम लिख रहे हैं। मैंने कहा ये परंपराएं टूटनी चाहिए, क्योंकि पीढ़ी दर पीढ़ी उन्हीं शब्दों को लोग क्यों पढ़ते रहे।
जी।
मैं कहूँ कि आज मेरी नेक्स्ट जनरेशन या उसकी नेक्स्ट जनरेशन, तो ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा।
मैडम, आप शब्दों की बात कर रही हैं, तो क्या ऐसा आपको नहीं लगता, आपके मन में कभी विचार नहीं आता कि जैसे कुछ शब्द हैं, जैसे आपने डायन है, रांड है, विधवा है, क्या इन शब्दों को ही प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता?
देखिए, ये शब्द कौन दे रहा है? समाज ही तो दे रहा है ना।
जी।
इन शब्दों को देख करके उसको एक हीन भाव और एक कमजोर सेक्टर मान करके और वो ऐसे ही गुमनामी की जिंदगी जीती रहे, तो फिर राजनीति में और सत्ता में और पावर में आने का तो सपना भी नहीं देख सकती है।
जी। जी।
तो ये जो सारी चीज़ें, मतलब कितना दोगलापन चल रहा है। एक और हम महिला सशक्तिकरण का नारा दे देते हैं, ये कर देते हैं, लेकिन जो महिला सशक्तिकरण की योजना बनाने वाले क्या उसके लिए बजट निकाल देते हैं? कोई भी सरकारें। अब आपको बताऊं कि बहुत सारे महिलाओं के, हमारी एक बात बहुत अच्छी है कि इंडिया में, भारत में महिलाओं के हित में बहुत सारे कानून बने, वो चाहे महिला आंदोलन की वजह से बने बने हैं, लेकिन उनको बनाने के बाद उनके क्रियान्वयन के लिए, उनको लागू करने के लिए जो एक सपोर्ट स्ट्रक्चर खड़ा होना चाहिए, उसके लिए बजट अलग से नहीं, किसी भी कानून को लागू करने के लिए अलग से बजट नहीं।
जी। जी। मैडम, जो सरकार जो कहती है कि आंकड़े महिला सुधार के पक्ष में हैं, महिलाओं में अशिक्षा कम हुई है, निश्चित रूप से कम हुई है थोड़ी बहुत, लेकिन ये आंकड़े क्या सचमुच सही आंकड़े हैं या आंकड़े भी फर्जी हैं?
अब पढ़ाई का नहीं, पर बहुत बहुत कारणों से जो ड्रॉप आउट जिस तरह से हो रही बच्चियां, कौन चिंता कर रहा है? कौन सा मॉनिटरिंग सिस्टम हमने एजुकेशन में या हेल्थ में ऐसा कोई मॉनिटरिंग सिस्टम डेवलप नहीं किया, निगरानी <clears throat> जो रख सके और सही तरीके के आंकड़े सामने आए। आप आंकड़े दिखाए, लेकिन धरातल पर, ज़मीनी स्तर पर यदि हम उन चीज़ों को देखते हैं तो बहुत सारी लड़कियां एडमिशन तो हो रहे हैं, ये आज भी पेपर में आया है कि लड़कों से ज़्यादा लड़कियां एजुकेशन में प्रवेश ले रही हैं स्कूली लेवल पे, लेकिन बाद में जो वातावरण है पूरा, क्योंकि सबसे बड़ा असुरक्षा और जिस तरह की घटनाएं हो रही है, अपहरण की, रेप की, छेड़छाड़ की, उठा के ले जाने, तो उसमें मैंने मैं देखा, मैं यूनिवर्सिटी में वार्डन भी रही हूँ और जब भी कैंपस में कोई इस तरह की, जैसे जैसी बोस का बहुत वही था, और उस समय बहुत सारे पेरेंट्स के फ़ोन आने शुरू हो जाते थे कि इस तरह के कैंपस में नहीं रहना, तुम घर आ जाओ।
जी। जी। हम्म। हम।
तो जो घटनाएं होती है वो सबसे ज़्यादा नुकसान लड़कियों को पहुंचाती है, उनका ड्रॉप आउट ज़्यादा हो जाता है। एक बार एडमिशन लेने के बाद लड़कों का ड्रॉप आउट इतना नहीं होता जितना लड़कियों का ड्रॉप आउट हो रहा। इसका मतलब कहीं ना कहीं उनके लिए एक एज में आकर के उनको अपनी प्राइवेसी के तरीके से भी उनको सेपरेट शौचालय वगैरह भी होने चाहिए, उनको सुविधा होनी चाहिए, सैनिटरी नैपकिन वगैरह चेंज करना तो उसकी सुविधा होनी चाहिए।
जी।
ये सब हम नहीं देते हैं। हमने तो घोषणा कर दी हम ये फ्री कर देंगे, ये वो कर देंगे, लेकिन ज़मीनी स्तर पर क्या वो लाभान्वित हो पा रही है? ज़मीनी स्तर पर वो लाभान्वित नहीं हो पा रही।
जी जी मैडम, एक और बात बताइए, विशेषकर जो समकालीन राजनीति में जो खेल चल रहा है और विशेषकर जो महिलाएं जो राजनीति में हैं उनको लेकर निहायत ओछे दर्जे की बात जो की जाती है, गंदी बातें की जाती हैं, गालियां दी जाती हैं, ये कौन सी मानसिकता है?
ये आप बोलते हैं कि ये जब भी चुनाव आते हैं और महिलाएं जब भी अपने हक की बात करती है, अपने अधिकारों की बात करती है, तो इस तरह की छिटाकसी करते हैं कि वो चुप होके बैठ जाए, वापस चार दीवारी में चले जाए कि भाई ये इस तरह का सुनना पड़ेगा तो चार दीवारी में चले जाए। ये जब भी जब जब भी हमने तैंतीस प्रतिशत रिजर्वेशन आरक्षण, महिला आरक्षण की बात की, तो पहले भी ये नामी गिरामी जो नेता लोग थे अलग अलग पार्टीज के, ये बाल कट्टी महिलाएं और ये महाकट्टी महिलाएं, ये यहाँ आकर के क्या करेगी भाई, who are you to ask this?
हम्म।
आपको ये कमेंट करने की क्या ज़रूरत हो रही है? आपको कोई लाइसेंस मिला हुआ है कि आप महिलाओं को चलते फिरते कहीं भी कुछ भी बोल दो?
जी।
भाई सभ्यता सबसे बड़े मैं देख रही हूँ, मैं पॉलिटिकल साइंस पढ़ाती रही हूँ, पोलिटिकल कल्चर और पोलिटिकल करेक्टर तो गायब हो गए।
क्या बात है, हम्म, सही कह रहे हैं आप।
हाँ, जो होने चाहिए पोलिटिकल कल्चर और पोलिटिकल करेक्टर, वो चीज़ें कहीं गायब हो रही है और इसीलिए उसका सारा उस, उनका असर जो है समाज पे भी पड़ता है।
हम्म।
जो सबसे ज़्यादा गुंडा, आप कितने ही पहले भी हुआ था कि जिनके जो अपराधी जिनके मुकदमे हैं और वो चस्पा होंगे। मैंने विधानसभा चुनाव में बहुत सारे बूथ पे जाकर के देखा, नाम जरूर लिस्ट है, लेकिन उनके वो चीज़ आंकड़ा जो आने चाहिए कि ये, ये इनके खिलाफ केसेज है, नहीं दिया। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई ये लगाए जाए, चुनना नहीं चुनना, क्योंकि रोक तो नहीं सकते हैं चुनाव से, चुनाव लड़ने से कैंडिडेट का वो जो उनका वो तो ख़त्म नहीं कर सकते हैं, लेकिन पब्लिक को उनको बताना होगा। ये डाला ना कि जो भी कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा वो पब्लिक को ये बताएगा कि उनके खिलाफ क्या-क्या मुकदमे आपराधिक धाराओं में है, पर किसी भी बूथ पर इस तरह का नहीं लगा देखा।
एक, एक और सच की मैं आपसे बात करना चाहता हूँ जो पिछले दिनों देखने में आया कि बहुत सारी महिलाएं अब सरकारी नौकरियों में आ गई हैं, बहुत अच्छी बात है ये और हम तो समर्थन करते हैं इस बात का, लेकिन ये भी आया है कि बहुत सारी महिलाएं रिश्वत लेने लगी हैं और रिश्वत लेते पकड़ी गई हैं।
देखिए, ये आ, मैं इस तरह की कोई भी, चाहे वो पुरुष हो या स्त्री हो, मैं इस तरह की चीज़ों को कभी भी सपोर्ट नहीं करती हूँ, न मैं उसको बढ़ावा देती हूँ।
जी।
यदि वो है तो रिश्वत, क्योंकि वो वहाँ पर भी मैं यही देखती हूँ कि जेंडर को छोड़ दीजिए, आप जो पद है और पद के ऊपर आप यदि रह कर के, वैसे तो कंपेरेटिवली हम देखें कि जब हवाले के हलवे जब सब खा रहे थे तो उसमें एक भी महिला का नाम नहीं आया था, नहीं आया था।
हाँ, ये बात, ये सच है। जी।
अब ये जो हो रहा है कि कहीं आईएएस ऑफिसर का नाम आया, कहीं आईपीएस का, गिने चुने नाम आ रहे हैं, गिने चुने आ रहे हैं, अब दस कुछ कुछ सुरसुराहट सुनने को मिल रही है, तो हम उन चीज़ों को तो बढ़ावा देते नहीं हैं।
हाँ, आ रहे हैं। हम्म, हम्म।
लेकिन औरत कहीं भी एक दो जगह पर ऐसी पाई गई तो वो एक बहुत बड़ा इशू बन जाता है, वो बन जाता है।
जी।
और नॉर्मली जो पुरुष यदि इन्वॉल्व है तो वो कोई खास बात नहीं, ये तो हमारा कल्चर है, ये तो हमारा करेक्टर है।
मैं एक बात और आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि विशेषकर हमारे समाज में, और ये हम तो पैदा हुए हैं तब से सुन रहे हैं, सारी गालियां महिलाओं को लेकर बनी हुई हैं। तो क्या महिलाएं ऐसा नहीं कर सकती कि वो पुरुषों को लेकर गाली बनाएं कुछ?
ऐसा है, मैं तो ये तो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहूँगी कि यदि पुरुष हिंसा कर रहा है तो महिला भी हिंसा करे। वो हिंसा चाहे वैचारिक हिंसा हो या मानसिक हिंसा हो, आर्थिक हिंसा हो, शारीरिक हिंसा हो या यौनिक हिंसा हो, मैं वो उसके उसके मतलब बराबरी का हक लेने का मतलब ये नहीं कि वो आप हम भी उस नीचे स्तर पर चले जाएं।
सही बात है।
मैं कभी नहीं चाहूँ और कभी ज़िंदगी में चाह भी नहीं कि कुछ पाने के लिए आप नीचे के स्तर पर चले जाओ। लेकिन ये जो गालियों का जो है, मैंने कहा, इसीलिए मैंने अभी कहा कि साहित्यकार और जो लेखक हैं और और भी जो भी पाठ्यक्रम है उनमें इन चीज़ों के पर प्रतिबंध हो जाना चाहिए, क्योंकि ये जितना लिखा जाएगा उतना ही पढ़ने में उतना ही प्रचलित रहेगा। तो कहते हैं कि सब कई बार कहते हैं कि साहित्य समाज का दर्पण है, जो समाज में हो रहा वही साहित्य लिखता। हम मैं ये कहती हूँ कि साहित्य एक राह दिखाने वाला भी हो सकता है, एक दिशा निर्देश देने वाला भी हो सकता है। तो हमें अभी शुरुआत करनी चाहिए कि साहित्य ऐसा हो, कविताएं हो चाहे कहानी संग्रह हो, जो ये जितनी भी खराबियां, जितना भी बिगाड़ हो, जितना भी नुकसान हुआ है वो और अधिक ना हो, और अधिक ना हो। इससे शुद्धता शुद्धता कैसे आ सकती है, ये कोशिश देख, क्योंकि अभी हमारे पाठ्यक्रम जिस तरह से आपको बताऊँगी प्राइमरी लेवल के और मैं जो आठवीं तक, क्योंकि हमने पाठ्यक्रमों के ऊपर भी काफ़ी कमेटियाँ बना करके हमने काम किया और उसमें एक इस तरह की विचारधाराएं जो जहर घोल रही है, वो सांप्रदायिकता के रूप में और लैंगिक भेदभाव के रूप में, तो कहीं ना कहीं ये पॉलिटिकल विल जो है वो इन चीज़ों को पुश क्यों कर रही है।
जी। काम किया। हम्म।
जैसे मॉब लिंचिंग के इतने मामले हुए, मजाक है, यदि आपका इशारा नहीं हो, मान लीजिए आप नहीं करवा रहे हो, तो स्टॉप करने की, प्रिवेंट करने की जिम्मेदारी तो है ना। कैसे आप जब इतने स्ट्रांग हो और इतनी मेजोरिटी में हो और बहुत पावरफुल सरकार अभी भी बड़ा मोदी जी का भी सुन रही थी, मैं किसी पार्टी से जुड़ी हुई नहीं और इसीलिए मैं तो जब महिला आयोग का अध्यक्ष बनाया और मेरे जवाब मैं ज्वाइन करूँ नहीं करूँ उसके पहले मेरे हस्बैंड भी साथ में थे, मैंने कहा thanks दे देते हैं, मैं बाहर से, मेरा तीन महीना रिटायरमेंट का बाकी था।
जी।
तो गहलोत साहब, पर मेरा कोई नहीं, उन्होंने गहलोत साहब ने सबसे पहले कहा कि मैं मैडम आपका नेशनल आपके किसी काम में हस्तक्षेप नहीं करूँगा। मुख्यमंत्री जी ने, जब मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ, उन्होंने ये कहा, उसके बाद मेरे पास कोई जवाब नहीं दिया, ठीक है सर। और वास्तव में तीन साल तक मेरे को एक भी फ़ोन सीएमओ ऑफिस से नहीं आया कि आप इस मैटर में क्या कर रहे हो, उस मैटर में क्या कर रहे हो। तो ये इंडिपेंडेंट यानी कि नॉन पोलिटिकल करेक्टर मेरा, वैसे तो हम कहते हैं कि मनुष्य पैदा होता है वो राजनीतिक प्राणी है, वो घर में भी और सब जगह वो राजनीति तो होती ही रहती है, लेकिन जो राजनीति ये हो रही पोलिटिकल पार्टीज़ की, तो ऐसा नहीं है पहले भी।
आपका रहा राजनीतिक पर
और आप तो देख रहे हो कि पोलिटिकल पार्टीज़ में भी जब लोग इतना अटल बिहारी जी को भी याद करते हैं, दूसरे लोगों को भी याद करते हैं, आप कुछ मायने में तो इंदिरा गांधी को बहुत तैयार हैं। तो ये सारा जहाँ मैं तो कहूँगी जो गंदगी है उसको छोड़ो, क्यों उसको रिपीट करते हो, क्यों उसको याद दिलाते हो, लेकिन जो देश के लिए अच्छी चीज़ें हैं, जो समाज के लिए अच्छी चीज़ें हैं, जो महिलाओं के लिए अच्छी चीज़ें हैं, जो बच्चों के लिए अच्छी चीज़ें हैं, उनको तो आप करिए। तो सबसे बड़ी बात क्या है कि एग्जीक्यूट करने के लिए कोई चिंता नहीं, कोई चिंता नहीं। और वो जेंडर बायसनेस में देखूँ, चाहे पुलिस में बैठे लोग हो, चाहे वो जुडिशरी में भी, और चाहे वो सत्ता में तो है ही। तो ये जब तक हमारे यहाँ एक, एक जेंडर के साथ और फिर ट्रांसजेंडर और दूसरी कई सारी चीज़ें आ गई है, तो उनको भी मजाक के तौर पर नहीं लेना चाहिए।
जी।
हम कानून बनाते तो अरे ये लीजिए, ये और एक और आ गया, ये तो महिलाओं को फेवर करने वाला आ गया। भाई आप इंसान हो, इंसानियत के तरीके से आप सबके साथ सलूक करो, तो हमें किसी को बेडरूम में कानून को जाने की ज़रूरत नहीं।
एक बात और बताइए मैडम कि आमतौर से जो हमारे समाज की महिलाएं हैं और पढ़ी लिखी भी महिलाएं हैं और सामान्य महिलाएं भी हैं, वो अपनी अपनी किचन को, अपनी रसोई को ही अपना साम्राज्य मान लेती हैं। इन महिलाओं के लिए क्या कहेंगी आप? उनको लगता है कि मेरा घर, मेरे बच्चे, मेरा पति, मेरा परिवार, यही मेरी दुनिया है।
ये, ये भी मैं वो कहूँगी कि जब तक ये मानसिकता बनी रहती कि सारी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें बिगड़ती है तो वो माँ, औरत के माथे आएगी, मर दी जाती है। बच्चे अच्छे पढ़ रहे हैं तो ठीक है, बच्चा यदि फेल हो जाता है तो माँ के लाड प्यार ने बिगाड़ दिया है। हर वक्त आदमी को ये साबित नहीं करना पड़ता है कि वो कितना अच्छा है और कब तक अच्छा है। औरत को हर पल ये साबित करना पड़ता है कि तू बता तू कितनी अच्छी है।
क्या बात,
तो हर वक्त, हर पल, हर मिनट उसी का टेस्ट, उसी का परीक्षण क्यों हो?
अग्नि परीक्षा होती है। हम्म।
और जो आप कह रहे महिला, महिला क्या करे, उसकी वो भी एक संघर्ष में कि मेरी छवि और मैं कैसी हूँ, मुझे दिखाना पड़ेगा मैं कैसी हूँ, मैं जैसी भी हूँ। मैंने तो कई चाहत अपनी शर्तों के साथ, परिवार हो चाहे रिश्तेदार हो, मेरे पास समय नहीं है, नहीं है। मैं तो उन मेरे घर में भी, और मेरे घर में आप देखो कि सारे कामों के बावजूद सब कुछ व्यवस्थित है कि किसी को गर्म खाना खाना है ये एक घंटा है, मैं किचन में मुझे एक घंटा डेढ़ घंटा देना तो उतना ही दूंगी, उससे ज़्यादा मैं नहीं दूंगी।
हम्म।
एक एक बात और मेरे दिमाग में आ रही है मैडम, अभी जो मैं देखी है पिछले दिनों कि अब ये कहना तो मैं इसको सार्व मतलब साधारणीकरण नहीं कर रहा इसका, लेकिन पिछले दिनों विशेषकर शहरों में पढ़ने वाली जो लड़कियां बाहर से आती हैं या बड़े शहरों की भी, कोई दिल्ली की लड़की Jaipur में आ गई या Jaipur की लड़की लड़की दिल्ली चली गई, इनमें नशाखोरी की प्रवृत्ति बहुत बढ़ती जा रही है।
देखिए, ये तो नशाखोरी पुरुषों में भी और महिलाओं में भी दोनों में ही है, तो ख़राब है, नहीं बढ़नी चाहिए। लेकिन जो बाहर से आ रहे हैं, क्योंकि ये पीजी कल्चर डेवलप हुआ है, है ना, पेइंग गेस्ट, और आज कई लोगों के जो बिजनेस वगैरह इधर उधर ठप हो गए।
जी, जी, हाँ।
आज कोटा में देखिए, अच्छे अच्छे पोस्टों को छोड़ करके वहाँ पे मतलब हॉस्टल चलाने के लिए आ गए। तो एक पेइंग गेस्ट के रूप में जो रह रहे हैं, और वो पेरेंट्स को भी चाहिए और बच्चों को भी चाहिए, और जहाँ पर क्लास, क्योंकि कोचिंग इंस्टीट्यूट को कमाने के अलावा उनको कोई मतलब नहीं, वो करेक्टर फॉर्म थोड़ी कर रहे हैं। कोचिंग इंस्टीट्यूशन जितने भी चल रहे हैं, दे आर नॉट वरीड कि आपकी पूरी ज़िंदगी या करेक्टर या क्या है आपका कोई चरित्र निर्माण, और उससे वरीड नहीं है।
हम्म।
तो जो भी संस्थाएं हैं वो भी अपनी अपनी थोड़ी सी सामाजिक सरोकारों से लेना देना रखें।
शुक्रिया प्रोफेसर Ladkumari Jain, आपने बहुत अच्छी बात कही। और चलते चलते आप सिर्फ एक दो सूत्र बता दीजिए महिलाओं के लिए कि वो कैसे अपने आप को, अपनी जिंदगी को परिवर्तन कर सके, क्या सूत्र हो सकते हैं वो, एक दो।
एक तो स्वयं अपना जो कॉन्फिडेंस है उनका, देखिए ये सब चलती रहती चीज़ें और टेकन फॉर ग्रांटेड हमें नहीं लेना। अब सब महिलाओं के मान के चलना चाहिए कि उनको सीधा हथेली में या थाली में परोस के कोई नहीं देगा, उनको जो कुछ करना है मेहनत के साथ करना है। इसलिए मैं तो हमेशा यही देना चाहती हूँ कि जो परिश्रम और श्रम से हमने पाया है और उससे मेरी ज़िंदगी का आनंद मैं महसूस करती हूँ, इसलिए किसी और पर निर्भर रहने के बजाय जो कुछ करना अपने को करना। यदि मैंने जॉब करना है, हमने अपनी इच्छा से जॉब किया, उसकी जो शर्तें हैं वो हमें माननी पड़ेगी, हम एक्सक्यूजेज नहीं ले सकते हैं। तो एक तो यही देना चाहती हूँ कि कोई किसी तरह का एक्सक्यूज़ लेने की आदत आनी ही नहीं चाहिए, और कॉन्फिडेंस किसी भी तरह से कॉन्फिडेंस लूज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत जल्दी महिलाओं की स्थिति में क्या होता है, वो हाथ पाँव फूल जाते हैं। पढ़े लिखे अच्छे अच्छे हैं, डॉक्टर भी है मेरे पास जो केस लाते रहे।
जी, जी।
जब मैं पूछा भाई भाई आप क्या एजुकेशन नहीं है, तब जब उसने कहा कि मैडम मैं पीजी आई, चंडीगढ़ से पीजी कर रही हूँ, तब मैंने कहा यार इतनी हायर एजुकेशन के बावजूद भी बच्चे ये प्रॉब्लम क्यों फेस कर रहे हैं। इसे बहुत ज़रूरी यह है कि एजुकेशन को मैं कॉन्फिडेंस बिल्ड करने का साधन मानती हूँ कि शिक्षा एक बहुत बड़ा हथियार है, और जैसे हम सूचना के अधिकार को लोकतंत्र का हथियार मानते हैं, वैसे ही शिक्षा हमारा एक बहुत बड़ा हथियार है हमें आत्मनिर्भर बनाने का।
वाह,
और वो जब तक आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर बन करके भी यदि कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं तो आत्मबल और आत्मविश्वास ये अपना कहीं पर भी खोने न दे, गिरने न दे, और अपना स्वयं का निर्णय लेने की जो प्रक्रिया है उसमें वो सशक्त रहे।
आत्मबल, आत्मविश्वास खोने ना दें और अपना निर्णय लेने की एक प्रक्रिया में वो हमेशा रहें, यही कहना है प्रोफेसर Ladkumari Jain का। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, शुक्रिया।
नमस्कार।
CityLive Dialogues में आज बस इतना ही, और अगली बार फिर हम मिलेंगे एक नए विषय के साथ, नए शीर्षक के साथ और नई शख्सियत के साथ।